आज मैं आप लोगों को कुछ चावल से रिलेटेड ऐसे चीज़े बताने वाली हूँ जिसको सुनकर आप डंग रह जाएंगे शायद आपने वो पहले सुना हो जैसे कि आप जानते हैं कि चावल हर किसी के घर में बनता है जिसे जो चावल का पानी होता है यानि कि जो माण होता है चावल बनने के बाद जो माण रहता है जो पानी पानी से जो थोड़ा डाक होता है तो उसका मैं आज आपको प्रियोग बताने वाली हूँ जिसको सुनकर आप लोग सच में चकित रह जाएंगे तो अगर आपने मेरे चानल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए तो चलिए मैं आपको बताती हूँ माड के प्रियोग और माड का लाब तो जैसे कि जो माड है वो आपके बालों के लिए बहुत ही जादा लाबदायक है वो बहुत उसमें बहुत तरीके के प्रोटीन्स विटमिन्स नरिश्मिंट्स है जो आपके बालों के लिए बहुत जादा ही उप्योगी हो सकते हैं जैसे कि आपके बालों में जो इसे आप बहुत सारे आजकर लोग स्रेटनर्स बहुत सारे कर्ल्स करते रहते पने बालों को तो अगर आपके बालों में दो मुहें बाल हैं आपके बहुत रफ हो रहे हैं तो अगर आप माड के जो माड है चावल के पानी से अगर अपना सर नह माने टाइम दुलेंगे और इसको थोड़े अपनी स्कैल्प में उंगलियों के मदद से उसको लगाएंगे तो वह आपके लिए बहुत ही ज्यादा लाबदायक होने वाला है और उसको करने मार लगमार से पनी सर को दुलने के बाद आप नॉर्मल पानी से अपना सर दुलें फिर उसके बाद आप चाहें तो शांपू कर सकते हैं या कंडिशनर यूज़ करें और आपको कुछ ही अफ़तों में अपने बालो में चेंज दिखने लग जाएगा तो ये था पहला उप्योग इसका मैं आपको दूसरा उप्योग बिताती हूँ जो है आपके स्किन और फ काल में से उसको जब तक भूद थंडा ना हो उसको चाहे तो फ्रेज में रख दे उसको नॉर्मल यानि की नॉर्मल टैंपरेचर पे जादा थंडा भी ना ज़्यादा गरम भी नहीं उसका फ्रिज में रख के और कुछ 15 मिन बाद निकालके अपने फेस को पहले पानी से ध उसके बाद धंडे पानी से अपना मूँ धुलने और आपको कुछ ही महीनों में या कुछ ही हफ्तों में बलगी कुछ ही हफ्तों में क्योंकि मैंने खुछ ट्राय किया है गाइस कुछ ही हफ्तों में आपको इसका आपको इसका वलाब दिखने लग जाएगा और आपकी और मेरी ये वीडियो आपके लिए बहुत जादा ही लाबकारी होगी अगर आपको इससे related कुछ भी कुछ भी पूछना हो मेरे से तो बेजिज़क मेरे से पूछिए और अगर आपको भी मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चानल को सबस्क्राइब करना ना भूले मेरी इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और comment में बताएं कि आपके लिए ये वीडियो useful हुई या नहीं हुई तब तक के लिए